4 जून को लोकसभा चुनाव परिणाम आने हैं, सभी को इंतजार है। 7 चरणों में संपन्न हो रहे इन चुनावों में शुरू से ही बीजेपी ने 400 सीटें पार का परसेप्शन देश की जनता के जहन में डालने का पूरा प्रयास किया था, लेकिन धीरे-धीरे ही सही विपक्ष इस चुनाव में वापसी करता हुआ नजर आया है। राजस्थान में चुनाव पहले और दूसरे चरण में ही संपन्न हो गए थे। यहां बीजेपी दो बार क्लीन स्वीप कर चुकी थी, लेकिन इस बार शेखावाटी से लेकर मारवाड़ तक, मेवाड़ से लेकर हाडौती तक कई लोकसभा सीटों पर मुकाबला कांटे का नजर आ रहा है। आज हम पूर्वी राजस्थान की बात करेंगे, जहां इस बार जातीय नाराजगी के चलते समीकरण बदलते नजर आए हैं। सबसे पहले बात करते हैं टोंक सवाई माधोपुर सीट की, जहां इस बार सबसे कम वोटिंग हुई। डिप्टी सीएम sachinpilot के चुनाव क्षेत्र वाली सीट है और कांग्रेस से जो उम्मीदवार हैं यहां हरीश मीणा, वो भी sachinpilot के करीबी माने जाते हैं, उन्हीं के खेमे के नेता हैं। बीजेपी से यहां दो बार के सांसद सुखबीर सिंह जौनपुरिया हैं। इस बार यहां कांटे की टक्कर नजर आई है। हालांकि एक धड़े के सेफोलॉजिस्ट कह रहे हैं कि यहां जीत का मार्जिन कम हो सकता है, लेकिन जीतेगी तो बीजेपी ही। दूसरी ओर sachinpilot के जोरदार प्रचार प्रसार के बाद हरीश मीणा की स्थिति भी यहां मजबूत बताई जा रही है। हालांकि हरीश मीणा की देवली उनियारा विधानसभा सीट पर विधायक रहते हुए खराब परफॉर्मेंस की चर्चाएं भी इलाके में हैं, लेकिन संभावनाएं जताई जा रही हैं कि इलाके के मुस्लिम वोटों के साथ ही गुर्जर वोटों को हरीश मीणा के पक्ष में मोड़ने में कहीं ना कहीं sachinpilot कामयाब हो गए हैं। जबकि जौनपुरिया का दावा रहा है कि गुर्जरों के वोट तोड़ना नामुमकिन है। इलाके की मालपुरा विधानसभा सीट पर जाट और गुर्जर समुदाय का वोट बैंक है। बीजेपी का अच्छा वोट बैंक माना जाता है। यहां से कन्हैयालाल चौधरी को बीजेपी ने राजस्थान सरकार में मंत्री बनाया है, लेकिन विधानसभा चुनाव के बाद अब जाट समुदाय में बीजेपी के खिलाफ असंतोष और नाराजगी देखी जा रही है, जिसका खामियाजा बीजेपी को चुकाना पड़ सकता है और फायदा कांग्रेस को मिलने के आसार हैं। वहीं इस सीट पर कांग्रेस ने आरक्षण का मुद्दा भी जमकर उठाया था और इलाके के आरक्षित वर्ग के जहन में यह बात पहुंचाई कि बीजेपी इस बार सत्ता में कहीं आ गई तो आरक्षण खत्म ना कर दे, संविधान खत्म ना कर दे। इसका नुकसान भी होता दिख रहा है। इसके अलावा क्षेत्र का मीणा समाज भी इस बार बीजेपी से नाराज के दिखता है। इसकी सबसे बड़ी वजह मीणा समाज के कद्दावर नेता डॉक्टर kirodilalmeena खुद हैं। हालांकि वे बीजेपी के लिए प्रचार करते नजर आ रहे हैं, लेकिन बीजेपी को उनको कम आंकना भारी पड़ गया लगता है। राजस्थान में नई सरकार के गठन के दौरान मीणा समाज को उम्मीद थी कि अगर सीएम नहीं तो कम से कम डिप्टी सीएम तो kirodilalmeena को जरूर बनाया जाएगा, लेकिन बाद में भजन लाल के साथ दो अन्य डिप्टी सीएम बना दिए गए और डॉक्टर kirodilalmeena को महज कृषि मंत्री बनाकर रख दिया गया। मीणा समाज में डॉक्टर किरोड़ी का ओहदा बहुत बड़ा माना जाता है और वे यहाँ बाबा के नाम से भी मशहूर हैं। अब संभावना है कि मीणा समाज की नाराजगी का असर यहाँ देखने को मिल सकता है। टोंक सवाई माधोपुर के मुस्लिम बाहुल्य टोंक और निवाई की बात करें तो यहाँ सीधा फायदा, अ, यहाँ के वोट बैंक का हरीश मीणा को मिलता नजर आ रहा है। अब बात करें अनुसूचित जाति वर्ग के लिए आरक्षित भरतपुर लोकसभा सीट की, यूँ तो सीएम भजन लाल शर्मा का यह गढ़ माना जाता है और इसीलिए शायद कांटे की टक्कर इस सीट पर बताई जा रही है, लेकिन बीजेपी के खिलाफ यहाँ कई जातियों में नाराजगी है, खासतौर से जाट समुदाय में। जाट समुदाय का मानना है कि बीजेपी ने सरकार में जाट समुदाय को उचित राजनीतिक भागीदारी और सम्मान नहीं दिया है। बीजेपी ने यहाँ अपना उम्मीदवार रामस्वरूप कोली को बनाया है, जिन पर पूर्व में कबूतरबाजी के आरोप भी लग चुके हैं। वहीं कांग्रेस ने संजना जाटव पर दाव खेला है। संजना जाटव विधानसभा चुनाव हार गई थी, लेकिन इस बार उनके प्रचार की कमान भरतपुर पूर्व राज परिवार के विश्वेंद्र सिंह ने संभाली है। खुद विश्वेंद्र सिंह जाट समुदाय से आते हैं। इसी तरह धौलपुर करौली सीट भी अनुसूचित जाति वर्ग के लिए आरक्षित है। यहाँ बीजेपी ने अपने दो बार के सांसद मनोज राजौरिया का टिकट काटकर इंदु जाटव को चुनाव मैदान में उतारा था, चुनाव लड़ाया और पहली बार ही प्रधान से सीधे सांसदी का चुनाव लड़ रही इंदु जाटव के सामने इस बार काफी चुनौतियाँ देखने को मिली। उनके सामने राजस्थान के पूर्व मंत्री भजनलाल जाटव कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़े हैं। अच्छी फाइट देखने को मिली है। पिछले विधानसभा चुनाव में इलाके में कांग्रेस हावी नजर आई थी। इलाके के माली कुशवाहा मीणा वोटर्स की नाराजगी खासतौर से धौलपुर इलाके की खतरा साबित हो सकती है यहाँ बीजेपी के लिए। यहाँ वसुंधरा फैक्टर का असर भी देखने को मिल सकता है। धौलपुर की महारानी और पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje को तवज्जो नहीं देने से उनके समर्थकों में बीजेपी के प्रति नाराजगी है, जिसका खामियाजा चुनाव में पार्टी को उठाना पड़ सकता है। इस तरह धौलपुर में कांग्रेस की स्थिति मजबूत नजर आ रही है। अब बात करते हैं राजस्थान की हॉट सीटों में से एक दौसा लोकसभा सीट की। यह सीट काफी चर्चाओं में रही है। इस सीट पर कांग्रेस प्रत्याशी मुरारी लाल मीणा ने दावा किया है कि रिजल्ट आएगा तो बीजेपी का सुपड़ा साफ हो जाएगा। मुरारी लाल मीणा का दौसा में जोरदार माहौल देखने को भी मिला है। मुरारीलाल मीणा पूर्व डिप्टी सीएम sachinpilot खेमे के माने जाते हैं। पायलट ने भी उनके प्रचार में रैलियों और जनसभाओं में खूब जोर लगाया। पायलट के साथ ही कई दिग्गज नेता जो कांग्रेस के हैं वो मुरारीलाल मीणा के समर्थन में रैलियों जनसभाओं में जुटे हैं। लेकिन पायलट ने तो इस सीट को अपनी प्रतिष्ठा भी मान लिया था, क्योंकि आरक्षित नहीं होने से पूर्व में यह सीट उनके परिवार की पारंपरिक सीट रही है। दूसरी ओर बीजेपी के कन्हैयालाल मीणा शुरू से ही कमजोर कैंडिडेट माने जाते रहे थे। kirodilalmeena उनको टिकट मिलने से खुश भी नजर नहीं आ रहे थे, लेकिन बाद में आला कमान के निर्देश पर उन्होंने इस सीट की कमान संभाली, प्रचार प्रसार भी किया। लेकिन कई जगह देखने को मिला कि डॉक्टर किरोडी की जनसभाओं में लोग नहीं जुट पाए। हालांकि खुद पीएम मोदी भी कन्हैयालाल मीणा के पक्ष में रोड शो करने दौसा पहुंचे थे, लेकिन यहां पर एंटी इनकम्बेंसी का असर नजर आ रहा है। इसके अलावा आरक्षण के मुद्दे पर बीजेपी को नुकसान यहां उठाना पड़ सकता है। कांग्रेस ने दौसा से ही आरक्षण के मुद्दे पे मुद्दे को लेकर हवा बनाई थी, जिसका असर देखने को भी मिला। उधर अनुसूचित जाति वर्ग के लिए आरक्षित दौसा लोकसभा सीट मीणा बाहुल्य भी है। किरोड़ी को सरकार में अच्छा पोर्टफोलियो नहीं मिलने का असर भी यहां चुनाव में देखने को मिल सकता है। कुल मिलाकर पूर्वी राजस्थान की सीटों पर बीजेपी को जातिगत नाराजगी इस बार झेलनी पड़ सकती है और वो भी बुरी तरह। हर सीट पर यहां कांटे की टक्कर देखने को मिल रही है। क्लीन स्वीप करने वाले बीजेपी के नेता भी कुछ सीटों पर अपना नुकसान बता रहे हैं, लेकिन कांग्रेस दावा कर रही है कि 8 से 10 सीटों पर वह जीत कर परचम लहरा पाएगी इस बार राजस्थान में। हालांकि ये महज आकलन है, असली तस्वीर 4 जून को ही क्लियर हो पाएगी, लेकिन जो परसेप्शन बना चुनाव के दौरान, जिस तरह जाति समीकरण बदले, उसी के आधार पर हम यह विश्लेषण दे रहे हैं। फिलहाल दीजिए इजाजत, जनता दरबार के लिए जयपुर से विजय वर्मा।